Bharat Tv की इस खास पेशकश और दरख्वास्त की घड़ी में मैं रिजवान खान आप सभी का इस्तकबाल करता हूं। Bharat Tv में पूरे मेवात वासियों से अपील है कि वो घर पर रहे, सुरक्षित रहे, क्योंकि कोरोना की जो महामारी है वो मेवात इलाके में लगातार बढ़ती जा रही है। रोजाना ऐसे दो चार केस देखने को मिलते हैं जहां पर कोरोना की वजह से पेशेंट को ना बेड मिल रहा है, ना वेंटिलेटर्स मिल रहे हैं, ना ऑक्सीजन मिल रहे हैं और जिसके चलते मेवात के न जाने कितने ही लाल अब इस दुनिया को हमेशा हमेशा के लिए अलविदा कह गए हैं। पिछला एक वीडियो था जो कि अरशद नाम का शख्स था, जिनकी मां को सख्त ज़रूरत थी बेड की और वो लगातार सोशल मीडिया पर आकर मेवात के लोगों से अपील कर रहे थे कि भाई मेरी मदद कीजिएगा, लेकिन सिस्टम की बदहाली, सिस्टम की लाचारी के चलते अरशद की मां इस दुनिया को अलविदा कह गई। अब एक और वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में पप्पू नाम का शख्स है जो कि कोरोना पेशेंट है, बीमार है, उन्हें बेड और वेंटिलेटर और ऑक्सीजन की सख्त ज़रूरत थी, लेकिन वो लगातार प्रशासन से गुहार लगाते रहे कि हमारे मरीज को आप एडमिट कर लीजिएगा, उनको बेड दिलवा दीजिएगा, लेकिन ना बेड मिला ना उनको ऑक्सीजन मिला और इसके चलते अब वो इस दुनिया को हमेशा हमेशा के लिए अलविदा कह गए हैं। ऐसी न जाने कितनी सारी तस्वीरें सामने आ रही हैं जो दिल को कचोट जाने वाली हैं। ऐसे में ज़रूरत ये है, क्योंकि सिस्टम पूरी तरीके से बदहाल हो चुका है, आप अपने घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए और बिना किसी ज़रूरी काम के आप घर से बाहर मत निकलिएगा। देखिए, अगर कोई बीमारी होती है उसका इलाज हम आसानी से करा सकते हैं, क्योंकि उसकी हमारे पास दवाई होती है, डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट कर देते हैं। अगर आप एक बार इस बीमारी की जद में आ गए, अगर आपको इस बीमारी ने एक बार घेर लिया, तो उसके बाद में ना आपको सिस्टम सही मिल पाएगा, ना आपको बेड मिल पाएंगे, ना वेंटिलेटर्स मिल पाएंगे, ना ऑक्सीजन मिल पाएंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर कोरोना का पेशेंट निकल आता है, कोरोना पॉजिटिव हो जाता है, तो डॉक्टर्स भी उसका इलाज करने में कतराने लगते हैं, क्योंकि एक ऐसी बीमारी है जो तेज़ी के साथ लोगों के अंदर फैलती जा रही है और एक ऐसी बीमारी है जिसका नाम सुनने के बाद अब लोग वैसे ही हिम्मत हारने लगते हैं और इस दुनिया को अलविदा कहने पर मजबूर हो जाते हैं। न जाने कितने दिग्गज, न जाने कितने आम आदमी अभी दुनिया को अलविदा कह गए हैं। आप शमशान घाट की स्थिति देखिए, आप अस्पतालों की स्थिति देखिए, आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि आखिरकार इस बीमारी से कैसे बचना है। खैर, Bharat Tv और Bharat Tv की पूरी टीम आप लोगों से दरख्वास्त करती है, अपील करती है कि आप घर पर रहें, सुरक्षित रहें और हर संभव कोशिश करें कि अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए मास्क, ग्लव्स, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल रखें।